तो हेलो गाइस, तो कैसे हो आप सब, कैसी चल रही है आपकी स्टडी। तो आज का जो वीडियो है बहुत ही खास है, क्योंकि आज हम बताने वाले हैं कि ph man को हम कैसे याद करें और वो भी कुछ ही सेकेंडों में। तो आज हम बात करेंगे pH man हम कैसे याद करें, कोई भी पदार्थ का कितना pH man है, आज हम इस video में बात करेंगे। और वो भी यहाँ पर आप देख सकते हैं शॉर्ट ट्रिक के साथ। और यहाँ पर आप देखिए बाय pappu bhai, तो मेरा नाम है पप्पू और आप सभी का स्वागत है हमारा प्लेटफॉर्म SCIENCE MAHAL। तो वीडियो स्टार्ट है और आप यहाँ पर आसानी से देखने का प्रयास कीजिए। तो चलिए हम छोटी मोटी जानकारियाँ और प्राप्त करते हैं और इसके बाद हम बताते हैं कि और हम क्या-क्या चीज़ों को सीखने वाले हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो पीएच का मतलब क्या होता है, पीएच का मतलब क्या होता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर पीएच का मतलब कोई पूछते हैं तो आपको क्या बताना है, पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। क्या बताना है, पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। तो यहाँ पर अगर इसका और भी नाम होता है जो कि आप देख सकते हैं पावर ऑफ हाइड्रोजन। इन दोनों नामों में से अगर आपको कोई भी नाम आसानी से याद है तो समझिए आपको बहुत कुछ आता है, ठीक है। तो पीएच का जो मतलब होता है ये, ये होता है, ठीक है। तो आप यहाँ तक लगता है आपको ये सब बातें पहले से आती होगी। तो चलिए अब हम चलते हैं शॉर्ट ट्रिक की ओर। और आगे बढ़ने से पहले और इसका जो हिंदी है कुछ इस प्रकार के कि पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन का जो हिंदी होता है या पावर ऑफ हाइड्रोजन का जो हिंदी होता है, इसका मतलब होता है हाइड्रोजन की क्षमता, ठीक है। तो हाइड्रोजन की क्षमता इसमें कितना है वही आपको यहाँ पर देखना है। और इसके बाद आप देख सकते हैं कि pH man का जो खोज ना वे आपको किसने किए थे, तो pH man का खोज हमारा क्या किए थे, सोरेनसन जो वैज्ञानिक थे वे किए थे, ठीक है। और इसके बाद अगर आपके सामने यहाँ पर देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है कि पीएच जो होता है, pH man से क्या पता लगाया जाता है। तो गाइस आपको याद रखना है कि pH man से ना अम्ल, क्षार और लवण को पता लगाया जाता है कि उसका pH man कितना है। तो आपको बात याद रखनी है कि अगर सात से कम होगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, हाँ अगर सात से कम होगा तो आपको क्या याद रखनी है कि सात से कम होगा उसे हम क्या कहेंगे, अम्ल कहेंगे। और सात से ज़्यादा होगा उसे हम क्षार कहेंगे। और इसके बाद लवण किसको कहेंगे, जो सात के बराबर होगा, ठीक है। तो चलते हैं अब हम अप, अपने शॉर्ट ट्रिक की ओर और, आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो ये सब थी आपकी छोटी मोटी जानकारियाँ और अब हम समझते हैं शॉर्ट ट्रिक क्या है जिसे हम pH man को आसानी से याद कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले लिखा क्या हुआ है, तो यहाँ पर आप देखिए, तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिख दिया है कि समुद्री जल, समुद्री जल का pH man कितना होता है, तो बस आपको याद रखनी है आठ पॉइंट पाँच। अब इसको कैसे याद रखें, तो बस आपको याद रखनी है कि हमारा जो समुद्र है ना वो कितना दूर है, तो आपको याद रखनी है कि हमारे घर से आठ, साढ़े आठ किलोमीटर क्या है वह दूर है, ठीक है। तो इस प्रकार से हम इसको शॉर्ट ट्रिक से हम याद रख सकते हैं। और इसके बाद है शराब। तो इसके बाद है शराब की, शराब का pH man कितना होता है? तो शराब का जो pH man होता है ना वह आपको होता है 2.8, यानी कह सकते हैं अगर इसको ट्रिक से याद करें तो ट्रिक से याद कैसे करें कि दो लौंडे हैं यानी दो लड़के हैं जो आठ बजे रात में क्या करते हैं, बहुत ही शराब पीते हैं, ठीक है। तो इस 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 ट्रिक से आप ऐसे याद रख सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं सिरके, तो सिरके का जो pH man होता है वह होता है तीन। तो सिरके का pH man तीन होता है, तो कैसे हम इसको याद रखें? तो बस आप यहाँ पर देख सकते हैं, अगर हम केक को हटा दें तो क्या यहाँ पर बच गया सिर। तो सिर में कितने भाग होते हैं? तो तीन भाग होते हैं। एक तो अग्रभाग यानी आगे के भाग, और पश्च भाग यानी पीछे के भाग, और बीच में क्या होता है मध्य भाग। तो ये आपका होता है सिर में कितने भाग? तो तीन भाग। तो सिरके के जो हमारा pH man होता है ना वह कितना होता है? तो तीन होता है। तो यह आपको क्या करनी है, याद रखनी है। और इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है, मानव मूत्र, यानी मानव मूत्र को अगर इसको देखें तो इसका जो pH man होता है वह कितना होता है, चार पॉइंट आठ, यानी और इसको हम कह सकते हैं आठ पॉइंट चार भी कह सकते हैं। तो इसको याद कैसे करना है ट्रिक से, तो आप समझिए कि चौराहे पर कोई लड़का आता है आठ बजे और वहाँ पर क्या करता है कि पेशाब कर कर चला जाता है। मानव मूत्र यानी उसमें कोई लड़का भी हो सकता है, कोई लड़की भी हो सकता है, जो कि चौराहे पर आता है आठ चार बजे, और वहाँ पर चार चौराहे पर चार का मतलब चौराहे और आठ का मतलब वो आठ बजे आता है और वहाँ पर मूत्र निकाल कर चला जाता है। तो इस ट्रिक से आप ऐसे याद कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसके बाद है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर क्या है तो अचार। तो अचार का जो हमारा pH man होता है वह कितना होता है, तीन पॉइंट पाँच या कह सकते हैं तीन पॉइंट नौ। तो तीन पॉइंट पाँच से लेकर के तीन पॉइंट नौ होता है हमारा क्या, अचार का क्या होता है, pH man होता है। तो आपको ऐसे याद कैसे करना है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अचार में जो शुरू वाला जो अक्षर है क्या है, तो शुरू वाला जो अक्षर है वह क्या है, अ है। तो अ को हम काट देंगे, क्या बच जाएगा, चार। तो हमारा चार बच जाएगा। तो चार जो होता है तीन पॉइंट पाँच और तीन पॉइंट नौ किसके बीच में आता है, तो चार के बीच में। तो इस प्रकार से आपको याद रखनी है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं सेव क्या लिखा हुआ है, तो इसको हम थोड़ा सा और भी बड़ा कर लेंगे तो आपको क्लियर आसानी से दिखेगा। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो सेव, तो सेब का जो हमारा जो pH man होता है ना वह कितना होता है, तीन होता है। तो अब इसको याद कैसे करना है आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आपको ऐसे याद रखना है कि जब हमारी माताएं होती है, जब दुकानों में जाती है तो सेव जो होता है ना वह क्या होता है, सौ रुपये किलो होता है। तो सौ रुपये किलो होता है, तो हमारा जो सेब होता है वो मतलब एक किलो क्या होता है, सौ रुपये का तीन गो ही चढ़ता है, यानी तीन ठो ही चढ़ता है। तो इस प्रकार आपको याद रखनी है।
और इसके बाद है सोडा। तो सोडा को याद कीजिए उससे कि यानी छोरा जो होता है, यानी सोडा को याद रखना है कि छोरा, यानी ऐसे याद रखना है कि कोई लड़का है वो क्या करता है कि सोडा है तो उसको मतलब तीन बजे क्या करता है, सोता है। यानी उसकी जो माता है उसको कहता है कि यार सो जा सो जा, यानी सोड़ा। तो उसके माता आती है, अगर कोई मतलब उससे बात करता है तो वो कहते हैं माता कि यार तू सो जा सो जा, यानी सोडा को रिलेट करते हैं सो जा से। तो वो लड़का क्या करता है कि तीन बजे रात में सो जाता है। तो इससे आप रिलेट कीजिए और याद कीजिए। और इसके बाद है टमाटर। तो टमाटर का जो ph man होता है वो होता है चार पॉइंट पाँच। तो चार पॉइंट पाँच क्या है, टमाटर का क्या है, तो आपका ph man है। तो आपको याद कैसे करना है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ट को काट देंगे तो क्या बच जाएगा, मटर। यानी इसको रिलेट कीजिए मटर से। तो मटर में जो दाने होते हैं वे कितने होते हैं, तो चार से लेकर के पाँच दाने होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इस तरह से याद रखनी है। और इसके बाद यहाँ पर आता है दूध। तो दूध का जो pH man होता है वो कितना होता है, छः पॉइंट चार होता है। तो इसको ट्रिक से कैसे याद रखनी है, तो आपको याद रखनी है कि हमारा जो एक गाय होती है वो कितने लगती है, सुबह छः बजे लगती है और शाम को चार बजे लगती है। तो इस प्रकार से आपको याद रखनी है। और इसके बाद आता है सल्फ्यूरिक अम्ल, यानी कह सकते हैं बैटरी में जो अम्ल होता है उसको हम कहते हैं सल्फ्यूरिक अम्ल, जिसका जो सूत्र होता है क्या होता है, H two S O four होता है, ठीक है। तो आपको इस प्रकार से आपको याद रखनी है। हाँ, और हाँ एक बात याद रखिए, जिस भी ए, कोई भी पदार्थ का अगर pH man जितना कम होगा वह कितना होगा, वह बहुत ही ताकतवर होगा। इसलिए सल्फ्यूरिक अम्ल यानी बैटरी में जो अम्ल होता है उसको हम तेजाब कहते हैं। उसमें जो अम्ल होता है वो क्या होता है, उसका जो pH man होता है वो कितना होता है, एक होता है। इसलिए वह क्या होता है, बहुत ही हार्ड होता है और बहुत ही वह क्या करता है, बिजली उत्पन्न करता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बैटरी का जो pH man होता है वह कितना होता है, बैटरी अम्ल जो होता है उसका pH man कितना होता है, एक होता है। तो आपको याद रखनी है। तो इसके बाद आप देख सकते हैं नींबू का जो pH man है वह कितना है, दो दशमलव चार है। यानी नींबू को इसको रिलेट, इसको याद कैसे करना है, तो आपको याद रखनी है कि जब भी कोई बाजार जाते हैं तो कहते हैं कि यार दो चार नींबू दे दीजिए दस रुपये का। तो इस प्रकार से आपको याद रखनी है। और इसके बाद है आंसू। तो आंसू का जो pH man होता है वो कितना होता है, सात पॉइंट चार होता है। तो इसको याद क्या या इसको याद कैसे करना है ट्रिक से, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आंसू। तो आंसू कब निकलता है, जब कोई सच्चा प्यार करता हो। तो सच्चा यानी स से हो गया सात और च से हो गया चार, यानी सच्चा प्यार करता है तो आंसू निकलता है। तो इसको याद रखना कैसे, सात पॉइंट चार। और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं रक्त। तो रक्त का जो pH man होता है क्या होता है, सात होता है। तो इसको याद कैसे करना है, तो आपको वैसे याद रखना है कि यार सच्चा उसका खून है, जो कि यानी सच्चा प्यार करता है तो उसको खून जो है बहुत ही लाल है, यानी कह सकते हैं रक्त जो है वो कितना है उसका। इसको याद करने का ट्रिक क्या है, तो उसको सच्चा प्यार करते हैं यार उसका खून बहुत ही लाल है, यानी सच्चा प्यार करता है तो स से हो गया सात और च से हो गया चार, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको याद रखनी है। और इसके बाद है नमक। तो नमक का भी क्या होता है, नमक का जो pH man होता है ना वह कितना होता है, आपको सात होता है। क्यों, तो इसको ट्रिक से याद कैसे करते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि हम जब खाना खाते हैं तो हमें सातों दिन क्या होता है कि हमें नमक की ज़रूरत होती है। तो आप इस तरह से आप याद कर सकते हैं।
और इसके बाद है जल। अब जल है तो यार जल के बिना भी हम जो सप्ताह के दिन होते हैं उसमें भी हम नहीं रह सकते, यानी जल का जो pH man होता है वह कितना होता है, सात होता है। आपको इस तरह से आपको याद रखनी है, ठीक है। और इसके बाद आता है बियर। तो बियर का जो हमारा जो pH man होता है वह कितना होता है, चार पॉइंट पाँच होता है। यानी इसको कैसे याद करना है ट्रिक से, यानी चार लड़के हैं और पाँच बजे शाम में क्या करते हैं, बहुत ही बियर पीते हैं। तो इस तरह से आपको याद रखनी है। और इसके बाद है कॉफ़ी। तो कॉफ़ी का जो हमारा pH man होता है वह कितना होता है, पाँच होता है। यानी कॉफ़ी कितने रुपए का मिलता है, तो पाँच रुपये का, दस रुपये का। तो आपको याद रखनी है कि कॉफ़ी का जो pH man होता है वह कितना होता है, पाँच होता है। और इसके बाद आता है चाय। तो चाय का जो pH man होता है वो कितना होता है, पाँच होता है। तो आपको याद कैसे करना है कि यार पाँच लड़के हैं और पाँच बजे सुबह ही पहुँच जाते हैं चाय पीने के लिए, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको याद रखनी है। तो और इसके बाद है यहाँ पर आप देख सकते हैं मानव की लार, यानी मानव की लार हम किससे अगर इसको याद करें तो समझ सकते हैं, एक आदमी जो है जो उस जिसका जो साल है मतलब उसका जो उम्र है पैंसठ से लेकर पचहत्तर साल का है, अगर वो कोई मिठाई दिखता है तो उसका लार चू जाता है। तो आपको ऐसे ही याद रखनी है। तो पैंसठ है तो उसमें बीच में पॉइंट बैठा दीजिए, आपको छः पॉइंट पाँच से लेकर सात पॉइंट पाँच हो जाएगा। और इसके बाद आता है शैम्पू। तो शैम्पू का जो हमारा pH man होता है वह कितना होता है, सात पॉइंट दस। तो इसको याद कैसे करना है, तो शैम्पू, तो शैम्पू को रिलेट कीजिए टेम्पू से, और टेम्पू का जो भाड़ा होता है वह कितना होता है, दस से लेकर के बीस होता है। तो आपको इस तरह से आपको याद रखनी है, ठीक है। तो आज के इस video में इतना ही था। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, और ना तो आप डिसलाइक कर देना, और चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो चलिए वीडियो आज का समाप्त होता है। हमसे जुड़े रहने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो आज का समाप्त हुआ।